हेलो डियर फ्रेंड्स, तो मैं हाजिर हूँ आपके सामने इस पूरे हफ्ते का Current Affairs लेकर के। तो जिस इस पूरे हफ्ते में जो जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ रही है चर्चा में, जो आपके एग्जाम्स के हिसाब से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है, उनके हम आज यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। तो कुल मिलाकर चार से पाँच टॉपिक होने वाले हैं जिनको हम अच्छे से कवर करेंगे। तो तेरह अक्टूबर से लेकर के उन्नीस अक्टूबर के बीच जो जो इंपॉर्टेंट Current Affairs की न्यूज़ रही है उनको यहाँ पे हम देखेंगे, ठीक है। और बहुत ज़्यादा डिटेल्स में नहीं जाएंगे क्योंकि ऑलरेडी हमने क्या किया है, डेली जो करंट अफेयर की आपकी क्लासेस आती हैं आवरली, मतलब एक घंटे में दो घंटे में नए नए टॉपिक्स की आपकी वीडियोस आती रहती है हमारे चैनल पे, तो आपने I hope वो देखी होंगी, वहाँ पे आपको सारी चीज़ें डिटेल में मिल जाएंगी। जो अब हम पढ़ने वाले हैं यहाँ पे हम क्या है कुछ घटनाएं उठाएंगे और उनका थोड़ा बैकग्राउंड देखेंगे। तो देखो पांच यहाँ पे न्यूज़ हमारी होने वाली है। पहला हमारा है नोबेल पुरस्कार। तो 2024 में जो भी नोबेल पुरस्कार दिए गए हैं, आपको पता होगा नोबेल पुरस्कार छह क्षेत्रों में दिए जाते हैं, छह सेक्टर्स में अलग अलग क्षेत्रों में किन किन को दिए गए हैं। और थोड़ा ये भी देखेंगे कि अगर किसी व्यक्ति को नोबेल पुरस्कार दिया गया है तो किस उपलब्धि के लिए दिया गया है। दूसरा हमारा है देश में बनेगा नया मिसाइल परीक्षण रेंज। मिसाइल्स पड़ी होंगी, परीक्षण भी पड़े होंगे, मिसाइल की रेंज क्या होती है वो भी पड़े होंगे, लेकिन क्या है हम हमेशा पढ़ते रहते हैं कि ये मिसाइल बनी है अग्नि फोर, अग्नि फाइव, एम के टू, एम के टी थ्री, मतलब अलग अलग तरीके के हम मिसाइल्स पढ़ते हैं। लेकिन थोड़ा सा अलग इसलिए है क्योंकि यहाँ पे मिसाइल परीक्षण रेंज जो केंद्र तरीके से स्थापित किया जाने वाला है, तो उसके बारे में यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। तीसरा हमारा है Nemaline Myopathy, एक तरीके से बीमारी है ये, तो चर्चा में बनी हुई है, एक बहुत ही यूनिक किस्म की बीमारी है। मतलब क्या है कि लगभग पचास हज़ार लोगों में या चालीस हज़ार लोगों में किसी एक व्यक्ति को होती है। तो जब कोई ऐसी बीमारी होती है तो उसके बारे में पढ़ना ज़रूरी हो जाता है। और ऐसे बीमारियों के इलाज भी नहीं खोजा जाता है क्योंकि डॉक्टर्स या मेडिसिन्स बनाने वाले जो भी आ, मतलब सेक्टर्स होते हैं, बड़ी इंडस्ट्री होती है, वो सोचती है कि अगर किसी पचास हज़ार में एक व्यक्ति बीमार पड़ रहा है तो इसका मतलब है कि ट्रीटमेंट में बहुत सारे लोग तो इन्वॉल्व होंगे नहीं, तो इस बिजनेस में पैसा नहीं है। तो क्या है, ज़्यादा इसको लेकर के रिसर्च वगैरह शोध वगैरह होते नहीं है, तो कई बार होता है कि ऐसी बीमारियों के लिए हमारे पास इलाज उपलब्ध नहीं होता है। चौथा हमारा है यूक्रेन में फैला वेस्ट नाइल वायरस। तो यूक्रेन में एक नए तरीके का वायरस, मतलब नया नहीं है, आपको अफ्रीका, युगांडा, अलग अलग कंट्रीज़ में देखने को मिल जाएगा। काफ़ी टाइम से चर्चा में चल ही रहा था, तो यहाँ पे जो है यूक्रेन में काफ़ी फैल रहा है, काफ़ी लोगों की जान गई है यहाँ पर। तो इसको भी हम देखेंगे कि वायरस क्या है और कितने लोगों को प्रभावित कर रहा है, इसको रोकथाम के कैसे क्या उपाय हैं, ठीक है। आखिरी जो हमारा है Murine typhus. Murine typhus हम देखने वाले हैं, ये भी एक तरीके की बीमारी है और यूनिक है, बाहर से लेकर वो लोग आए हुए हैं यहाँ पे। जैसे कोरोना क्या था, अगर बात करें कोरोना की तो ओरिजिन उसका चाइना में हुआ था, लेकिन पूरा पूरा जो है विश्व प्रभावित था उससे। तो वैसा ही कुछ यहाँ पे है, Murine typhus जो है इंडिया में पाया गया है, केरल में, लेकिन क्या है केरल से बिलोंग नहीं करता है, कुछ जो है हमारे यहाँ के लोग घूमने गए थे बाहर कंट्रीज़ में, तो वहाँ से लेकर के साथ में क्या है फ़ोटोज़ और शॉपिंग के साथ में जो है बीमारी लेकर के भी आए हैं। तो यहाँ पे हम जो है सब कुछ देखने वाले हैं, ठीक है। तो देखो पहला हमारा आर्टिकल है नोबेल प्राइज़। नोबेल प्राइज़ के बारे में आई होप आपको पता होगा कि पहली बार या फिर नोबेल प्राइज प्राइज के बारे में कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट है। 1901 में 1901 में जो है पहली बार दिया गया था, स्वीडिश वैज्ञानिक हैं, उनके अल्फ्रेड नोबेल की याद में हर बार दिया जाता है, तो पहली बार जो उन्नीस एक में दिया गया था। कुछ चीज़ें याद रखिएगा, स्वीडिश है, ठीक है, क्या नाम है उनका, अल्फ्रेड नोबेल, ठीक है, उनकी याद में दिया जाता है, ठीक है। अगर आपसे बात करें तो हमेशा हम सोचते हैं कि छह क्षेत्रों में दिया जाता है, लेकिन हमेशा से छह क्षेत्रों में नहीं दिया जाता था। 1968 1968 तक पांच ही क्षेत्र थे, ठीक है। फिर 1968 में क्या किया गया, इकोनॉमिक्स को ऐड किया गया और 1969 में पहला इकोनॉमिक्स का जो है नोबेल प्राइज दिया गया। तो आप मुझे कमेंट करके बताइए कि 1969 में पहली बार इकोनॉमिक का जो है, अर्थशास्त्र का जो है नोबेल प्राइज किसे दिया गया था। आई होप सेक्टर्स तो पता ही होंगे। तो आपका मेडिसिन मतलब हो गया, दवाइयाँ वगैरह में हो गया, भौतिकी, रासायनिक हो गया, आपका केमिस्ट्री वाला हो गया, ठीक है, शिक्षा हो गया, साहित्य हो गया, और एक आपका मैंने बताया भी है अर्थशास्त्र का अभी ऐड हुआ। तो टोटल छह क्षेत्रों में है ये दिया जाता है। तो इन्हीं को हम देखने वाले हैं। और कई बार जैसे होता है ना कि आपने कई बार पहले पढ़ा होगा किसी एक व्यक्ति को एक क्षेत्र में दिया गया है, लेकिन यहाँ पे जो है आपको देखने को मिलेगा एक क्षेत्र में दो दो तीन तीन व्यक्तियों को दिया गया। देखो पहला हमारा है चिकित्सा का नोबेल प्राइज दिया गया है विक्टर एम्ब्रोस और गैरी रुवकुन को। क्या है, विक्टर एम्ब्रोस और गैरी रुवकुन को चिकित्सा के क्षेत्र में पहला चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। दूसरा है रसायन विज्ञान का नोबेल पुरस्कार दिया गया है डेविड बेकर, डेमिस हस, हसाबिस और जॉन जम्पर को, ठीक है। तो किनको किनको दिया गया है नाम याद रखिएगा, क्या है, डेविड बेकर है, डेमिस हसाबिस है और जॉन जम्पर है। भौतिक विज्ञान में दिया गया है जेफरी ई हिल्टन और जॉन जे हापफील्ड को, ठीक है। ये तीन आ, दो नाम हैं जिनको दिया गया है। चिकित्सा के क्षेत्र में आई थिंक मुझे जहां तक याद है तो है एआई ब्रेन, एआई ब्रेन के लिए दिया गया है। चिकित्सा के क्षेत्र में नहीं हो जाएगा, वो हमारा हो जाएगा भौतिकी के क्षेत्र में हो जाएगा। हाँ, एआई ब्रेन के लिए दिया गया है, भौतिकी क्षेत्र में मतलब फिजिक्स के क्षेत्र में, अलग अलग क्षेत्रों में दिया गया है सबको। अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार दिया गया है जेरान एसमोग्लू, साइमन जॉनसन और जेम्स रॉबिन्सन को। इन्होंने जो है जिस क्षेत्र में ज़्यादा गहन अध्ययन किया वो ये था कि कोई नई इंस्टीट्यूशन जब स्थापित होती है कुछ तो वो जो है उस देश की अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाने में क्या योगदान देती है, कैसे योगदान देती है। जैसे हमारे यहाँ पे भारत और पाकिस्तान एक साथ आज़ाद हुए, ठीक है। मतलब बहुत ज़्यादा फर्क तो है नहीं, एक दिन का है, लेकिन आज हमारी इकोनॉमी देखिए और आज वहाँ की इकोनॉमी देखिए, अर्थव्यवस्था में कितना फ़र्क है, विकास और विकासशील विकसित जितनी भी चीज़ें हैं सब में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। वो क्यों है? क्योंकि हमने जिस तरीके से अपने यहाँ स्टार्ट किया, जो भी इंस्टीट्यूशन स्थापित किए, उसको लेकर आगे बढ़े, देर के देश की अर्थव्यवस्था को आगे लेकर गए, शायद वो चीज़ें जो है पाकिस्तान नहीं कर पाया। तो एक ही साथ जुड़े हुए थे, उसके बाद अलग हुए, तो इन चीज़ों पर जो है इन्होंने गहन अध्ययन किया है, उसके लिए इनको दिया गया है। फिर क्या है, साहित्य का नोबेल पुरस्कार जो है हान कान, साहित्य का नोबेल पुरस्कार जो है हान कान जी को दिया गया है, ये याद रखना है आपको। इन्होंने एक तरीके से शांति वगैरह के लिए जो चीज़ें चलती रहती हैं उस पर रिसर्च की है, तो उसके लिए यहाँ पे इनको दिया गया है। शांति का नोबेल पुरस्कार की बात करें तो जापानी संगठन निहोन हिदांक्यो, जापानी संगठन है हिदू, क्या नाम है भाई, निहोन हिदांक्यो, इनको दिया गया है। तो आपको पता है कि जो परमाणु की परमाणु हथियार को लेकर के जो चीज़ चल, चलती रहती हैं, तो इनका स्पेसिफिक यही है कि जो भी हथियार है ऐसे खतरनाक है जिनसे नरसंहार हो सकता है, उसको रोकने के लिए यहाँ पर रिसर्च की गई है, उसको उसको रोकने के लिए यहाँ पर चीज़ें चल रही है, तो उसी के लिए इनको दिया गया है, ठीक है। फिर यहाँ पे है ये चीज़ें चल रही हूँ, वही लिखा हुआ देखिए, प्रत्येक वर्ष अक्टूबर माह के प्रथम सोमवार से शुरू होने वाले सप्ताह में नोबेल पुरस्कारों की घोषणा की जाती है, हर साल दिया जाता है। शांति का नोबेल पुरस्कार ओस्लो नॉर्वे में, जबकि अन्य सभी नोबेल पुरस्कार स्टॉकहोम में या स्वीडन में प्रदान किए गए। तो इसको याद रखिएगा, हो सकता है इसे स्टेटमेंट बना दे कि भाई, क्योंकि भाई देखो पुरस्कार एक ही है लेकिन अलग-अलग जगहों पर दिया जा रहा है, तो इसको याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे लिए। फिर क्या है यहाँ पे, नोबेल पुरस्कार विजेताओं का चयन चार संस्थाओं के द्वारा किया जाता है, जिनको आपको याद रखना है। पहला है the Royal Swedish Academy of Science sciences, ठीक है, भौतिकी, रसायन और आर्थिक विज्ञान के लिए जो चयन करने वाली संस्थान है ये है, ठीक है। तो ये चयनित करती है कि किसको दिया जाना है इन तीन क्षेत्रों में। दूसरा है the Nobel Assembly at Karolinska Institute, तो ये चिकित्सा विज्ञान के लिए क्या किसको दिया जाना है ये चयनित करने का अधिकार जो है इस संस्थान को दिया गया है, ये नाम सजेस्ट करते हैं। तीसरा हमारा है द स्वीडिश एकेडमी, ये साहित्य के लिए ढूंढती है, ठीक है, तो द स्वीडिश एकेडमी जो है ये साहित्य के लिए ढूंढती है। द नॉर्वेजियन नोबेल कमिटी शांति पुरस्कार के लिए यहाँ पर इनके द्वारा खोजा जाता है। तो ये चार संस्थाएं हैं, अलग-अलग संस्थान हैं, इस पे काम करते हैं, जो अलग-अलग व्यक्तियों का चयन करके हमारे लिए लेकर आते हैं, जिनको हम हर साल पढ़ रहे होते हैं। यह पुरस्कार प्रत्येक प्रत्येक वर्ष 10 दिसंबर अल्फ्रेड नोबेल की पुण्यतिथि को प्रदान किया जाता है। तो अभी क्या है, इनके नाम नामों की घोषणा की गई है, इनको पुरस्कार जो है कब दिया जाएगा, 10 दिसंबर को दिया जाएगा, ठीक है, याद रखना है कितना।
अब हमारा है नेक्स्ट आर्टिकल। यहाँ पर नेक्स्ट आर्टिकल आपको बताया था कि हमारे यहाँ पर देश में क्या हो रहा है, नया मिसाइल परीक्षण रेंज जो है स्थापित किया जाने वाला है, उसको लेकर के यहाँ पे चर्चा होगी। I hope आपने बजट पढ़ा होगा। जब भी, भी बजट आता है तो एक बहुत चर्चा का विषय बनता है कि शिक्षा और जो हमारा सुरक्षा, तो शिक्षा और सुरक्षा एक जैसे ही नाम है, लेकिन हर बार जो है सरकार जो है मैक्सिमम बजट जो है किसके लिए खर्च करती है, सुरक्षा के लिए, सुरक्षा उपकरणों को खरीदने के लिए, नए नए हथियारों को खरीदने के लिए, बनाने के लिए, उस पर खर्च ज़्यादा होता है। और शिक्षा पे मात्र दो या तीन, तीन प्रतिशत तो ज़्यादा हो गया शायद, जीडीपी का दो, मात्र दो प्रतिशत ही खर्च होता है। तो लोग इस पर बहस करते हैं। तो अगर आपसे कभी पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा जीडीपी का जो खर्च होता है कौन से क्षेत्र में होता है, तो हमारी सुरक्षा में, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखने वाले हैं कि मिसाइल परीक्षण रेंज क्या और कहाँ बनाया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में सुरक्षा मामलों की कैबिनेट समिति ने आंध्र प्रदेश में एक नया मिसाइल परीक्षण केंद्र स्थापित करने की मंजूरी दे दी है। इसकी जो रेंज है ना, मारक क्षमता है, ये मैक्सिमम आपकी 30 किलोमीटर होने वाली है। तो आप जो है चाइना के बॉर्डर पे लगा सकते हो, वहाँ पे जो भी मिसाइल्स वगैरह चाइना से अगर कभी ऐसा होता है कि वो हम पर हमला करता है तो सारे मिसाइल्स को हवा में ही मार गिराने की क्षमता रखता है। दूसरा है आप पाकिस्तान बॉर्डर पे लगा सकते हो, क्योंकि इन्हीं दो देशों से हमें खतरा है, बाकी तो हमें लगता नहीं कि कोई और दूसरा देश आकर हम पे हमला कर देगा, ठीक है। तो ये इसलिए इसकी मारक क्षमता याद रखिएगा। लिखा है देखो, इस मंजूरी के बाद अब आंध्र प्रदेश में ना नगाया लंका में नया मिसाइल परीक्षण केंद्र बनेगा। यहाँ पे नया मिसाइल आ, मिसाइल परीक्षण केंद्र बनाया जाने वाला है। नई मिसाइल परीक्षण रेंज में सतह से हवा, याद रखिएगा इसको, याद रखिएगा, बहुत कंफ्यूजन होता है जब पेपर में आता है ना, पढ़ के जाते हैं तो सतह से हवा, हवा में हवा, हवा से सतह, पता कुछ समझ में नहीं आ रहा होता कि क्या चल रहा है ये। तो याद रखिएगा क्या लिखा हुआ है, सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल, एंटी टैंक मिसाइल और सामरिक मिसाइल सिस्टम का परीक्षण किया जाएगा। तो यहाँ से तीन तरीके के मिसाइल्स का परीक्षण किया जा सकता है। तो याद रखिएगा कौन कौन सी है। पहली हमारी है एंटी टैंक मिसाइल, दूसरी है सामरिक मिसाइल और यहाँ पे है सतह से हवा कर हवा में मार करने वाली मिसाइल। ये तीन तरीके की मिसाइल जो है इनका यहाँ पे परीक्षण किया जाएगा। सामरिक का मतलब होता है कि हमारे आसपास के ही एरिया में हमें अगर कभी मिसाइल छोड़ने हैं तो उसके लिए परीक्षण किया जाने वाला है, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया तीस किलोमीटर जो रेंज है। अब अब मान लो कोई ऐसी जगह हमें फायर करना है या ऐसी जगह हमें मिसाइल छोड़नी जो हमसे 400-500 किलोमीटर दूर है, तो उसके लिए दूसरा होता है और हमारे आसपास के लिए दूसरा है। तो जैसे हम बोलते नहीं कि जो काम सुई से हो सकता है उसके लिए आप तलवार लेके खड़े रहेंगे तो वो काम नहीं बनेगा। तो इसलिए अगर हमें दुश्मन हमारा पड़ोसी है तो पड़ोसी के हिसाब से हमें अपने हथियारों को वहाँ पे बनाना होगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा है, नई पीढ़ी की जो भी हमारी मिसाइल्स वगैरह होंगी उनका परीक्षण यहाँ पे होगा। आपको पता है अग्नि फोर, अग्नि फाइव, एम के थ्री, अलग अलग मिसाइल्स हम बना रहे हैं जो बहुत ज़्यादा अपडेटेड वर्जन में अवेलेबल है हमारे पास। अलग अलग देशों से पहले हम खरीदते थे, अब क्या कर रहे हैं हम खुद जो है अपने यहाँ पे देश में बना रहे हैं। देखो उन्हीं के बारे में लिखा हुआ है, देश की सुरक्षा के लिए अब भारत सरकार को भी अपने हथियारों में नई पीढ़ी की मिसाइलों को शामिल करना होगा। जाहिर सी बात है, अगर जो है चाइना के पास ऐसी कोई मिसाइल है जो किसी अन्य देश के पास है ही नहीं, इसका मतलब है उसका तोड़ भी किसी के पास नहीं होगा। तो क्या है, हमें जो है अपने आप को आगे रखना है इन मामलों में। इन मिसाइलों में नई पीढ़ी की अपडेटेड हवा में हवा में मार गिराने वाली मिसाइल एंटी टैंक मिसाइल को शामिल किया गया। हवा में मार गिराने वाली मिसाइल अभी जो है आपको पता है इसराइल और फिलिस्तीन के बीच जो चीज़ें चल रही हैं वहाँ पे क्या था, सॉरी इसराइल फिलिस्तीन को छोड़ दीजिए, इसराइल और ईरान के बीच जो बमबारी या फिर मिसाइलबाजी हो रही थी तो उसमें क्या हो रहा था, एक देश दूसरे पे आक्रमण कर रहा था, दूसरे देश में मिसाइल छोड़ रहा था, वो उसको हवा में ही मार के गिरा रहा था। उस टाइम जो है बहुत चर्चा में बनी हुई थी एक मिसाइल सिस्टम, उसका आप नाम अब मुझे कमेंट करके बताइए कि कौन सी मिसाइल सिस्टम है, क्योंकि बात हो रही थी कि क्या भारत के पास ऐसा कोई मिसाइल सिस्टम है जैसा कि इसराइल के पास या ईरान के पास अभी उपलब्ध है। ठीक है, तो उसको आप एक बार देखिएगा। नेक्स्ट लिखा हुआ है, नए मिसाइल टेस्टिंग रेंज में ऐसी ही नई पीढ़ी की मिसाइलों का परीक्षण किया जाएगा या करेगा। इसके सफल परीक्षण से भारत की रक्षा प्रणाली और भी मजबूत हो जाएगी। जाहिर सी बात है, जब हमें कोई, अब मान लो कि कुछ बच्चों को पढ़ना है कुछ नया सब्जेक्ट, नए कोई नई रिसर्च करनी है, तो उसके उसके लिए आपको इंस्टीट्यूशन स्थापित करना होगा ताकि उनको एक जगह मिल सके जहाँ पे वो अपने तरीके से काम कर पाए, तभी तो आगे बढ़ करके किसी नए क्षेत्र में जाकर नया काम करेंगे। ऐसा ही कुछ है कि नया एक जो है परीक्षण केंद्र स्थापित किया गया है जहाँ पर नई नई तरीके की जो भी अपडेटेड वर्जन वाली मिसाइल्स होती हैं उनका परीक्षण किया जाएगा। ठीक है, फिर नेक्स्ट लिखा हुआ है, इस मिसाइल परीक्षण केंद्र से देश में मिसाइल परीक्षण की प्रतिक्रिया में और भी तेजी आएगी। ठीक है, तो ये हो गया हमारा। फिर क्या लिखा हुआ है, एकीकृत परीक्षण रेंज मिसाइल परीक्षण सुविधा। एकीकृत होता है इंटीग्रेटेड, बहुत सारी मिसाइल्स एक साथ एक साथ आपको परीक्षण करने को मिलेंगे, तो उसी के बारे में यहाँ पे बताया गया है। लिखा है एकीकृत परीक्षण रेंज एक मिसाइल परीक्षण सुविधा है। यहाँ अग्नि, पृथ्वी, ब्रह्मोस, अस्त्र, निर्भय आदि मिसाइलों का परीक्षण किया जाता है। अब देखो, अब पता चले कि आपको जो है अग्नि परीक्षण का अग्नि मिसाइल का परीक्षण करना है तो बोले कि जाओ ए सेंटर में जाओ, यहाँ पे जो आप बी में आए हो तो बी में जो है आपको अग्नि या पृथ्वी जो मिसाइल्स हैं यहाँ पे उपलब्ध नहीं, इनका परीक्षण नहीं कर पाओगे। तो आप ए में जा रहे हो, कभी बी में जा रहे हो, कभी सी में जा रहे हो, तो क्या है आपका टाइम वेस्ट हो रहा है, पैसा बर्बाद हो रहा है। तो गवर्नमेंट ने सोचा कि ऐसी जगह बनाते जहाँ पे हर तरीके के मिसाइल्स हमारी उपलब्ध हों और हम सब का जो है टेस्ट वहाँ पे कर पाएँ।
अब बात करें दो परिसरों में स्थित है, दो वहाँ पे परिसर बनाए गए हैं। पहला है लॉन्च कॉम्प्लेक्स जो फोर्थ है, एल सी फोर जो बोलेंगे उसको, ये अब्दुल कलाम द्वीप पर स्थित है, लोकेशन याद रखिएगा। ओडिशा के तट पर स्थित है, एक द्वीप है, इसे पहले व्हीलर द्वीप के नाम से भी जाना जाता था। कई बार होता है पूछ लेता है कि अब्दुल कलाम द्वीप जो है हमारे कौन से स्टेट में पड़ता है, या जो है हमारा पूछ ले कि भाई ओडिशा में, ओडिशा के तट पर आ, कौन सा आ, कौन सा द्वीप है जहाँ पे हमारा एक तरीके से आ, मिसाइल परीक्षण केंद्र स्थापित किया गया, तो बहुत कंफ्यूजन हो जाता है, तो याद रखिएगा। दूसरे की बात करें तो यहाँ पे लॉन्च कॉम्प्लेक्स थ्री नाम रखा गया है, ये कहाँ पर है? ये चांदीपुर ओडिशा में ही है, दोनों ही ओडिशा में ही है, बट एक चांदीपुर में है और एक जो है अब्दुल कलाम द्वीप पर है। ये हमारे दो आर्टिकल हो गए। तीसरा आर्टिकल हमारा स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, देखो इसको क्या लिखा है, नेमा लाइन Nemaline Myopathy. D Y Chandrachud ji जो हमारे हैं, सीजेआई है, जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है, उन्होंने अभी दो लड़कियों या दो कन्याओं को मतलब गोद लिया है जो इस बीमारी से ग्रसित हैं। अभी जो है ये व्यक्ति जो है अभी चर्चा में वैसे ही बने हुए थे, आपको पता है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के पास एक अधिकार होता है कि अगले चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन होंगे, उसके लिए आप पत्र लिखें। तो इन्होंने पत्र लिख करके एक व्यक्ति का नाम सजेस्ट किया था, उसका नाम जो है आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि किसका नाम जो है इन्होंने सजेस्ट किया है। जबकि ऐसा बोला जा रहा है कि उनसे वरिष्ठ व्यक्ति जो हैं अभी भी सुप्रीम कोर्ट की जो हमारे जजों की हायरार्की होती है उसमें उपलब्ध है, फिर भी इन्होंने किसी और व्यक्ति का नाम सजेस्ट किया, तो उनका नाम आप मुझे बताइएगा। अब यहाँ पे आते हैं हमारे आर्टिकल पर। तो आर्टिकल ये है कि दो लड़कियों को उन्होंने गोद लिया है जो कि इस बीमारी से ग्रसित हैं। एक तरीके से न्यूरोलॉजिकल बीमारी, मतलब ब्रेन ऐसा है कि आपके बॉडी के अलग अलग पार्ट्स को संकेत नहीं दे पा रहा है। साथ में क्या हो रहा है कि मसल्स जो होती हैं, जैसे मेरी गर्दन है सीधी है, हाथ जो है अपना आराम से मूव कर रहे हैं, अगर इसके मसल्स बहुत लूज हो जाए तो ये अपना काम नहीं कर पाएगा। गर्दन मेरी सीधी है क्योंकि मसल्स जैसे होने चाहिए वैसे ही है, फर्म है, टाइट है, लेकिन अगर थोड़े से भी यहाँ वहाँ होते तो हो सकता है गर्दन में लेफ्ट जाए, राइट जाए, पीछे जाए, आगे जाए। तो ऐसी चीज़ें होती हैं बॉडी में कुछ, जिसकी वजह से जो है व्यक्ति जो है बहुत तरीके से परेशान होता है। देखो लिखेंगे यहाँ पर सारी चीज़ें। तो लिखा है, भारत के मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ ने जिन दो बच्चियों को गोद लिया है वो Nemaline Myopathy नामक रेयर मसल डिसऑर्डर से ग्रसित है। मसल डिसऑर्डर लिखा है ना, जो मसल्स होती हैं हमारी, और इसमें मसल्स की बात जो हो रही है, हड्डियों के अंदर जो मसल्स हमारी होती हैं वो कमजोर हो जाती हैं, जिसकी वजह से ये बीमारी हमें देखने को मिलती है। ठीक है, देखो यहाँ पे लिखा है यह एक दुर्लभ अनुवांशिक विकार है। ज्यादातर मामलों में अनुवांशिक विकार है कि आपकी फैमिली में या आपका जो भी वंश रहा है उसमें से किसी व्यक्ति के अंदर ये लक्षण होंगे, उसके बाद आपको ये हो सकते हैं। बहुत रेयर बीमारी है। ठीक है, कंकाल की मांसियों को प्रभाव, मांसपेशियों को प्रभावित करता है, आपकी मांसपेशियां जो है कमजोर हो जाती हैं। इसे रॉड मायोपैथी या नेमालाइन रॉड मायोपैथी के रूप में भी जाना जाता है। मुख्यतः अनुवांशिक उत्परिवर्तन के कारण होता है।
मांसपेशियों के कामकाज के लिए आवश्यक प्रोटीन को नकारात्मक रूप से प्रभावित किया जाता है इसमें, जिसकी वजह से क्या होता है, आपकी बॉडी जो है ढंग से काम नहीं कर पाती है, व्यक्ति चल नहीं पाता है, ठीक है, व्यक्ति बोल नहीं पाता है। और भी सिम्टम्स की बात करें तो व्यक्ति खा भी नहीं पाता है, ठीक है। बहुत सारे सिम्टम्स यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। देखो आगे क्या लिखा है, नेमालाइन शब्द जो है ग्रीक शब्द नेमा से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है धागे जैसा। हमारी मसल्स कैसी होती हैं, धागे जैसी होती है, बस उनका आकार या उनकी मोटाई थोड़ी ज़्यादा होती है, तो वही कमज़ोर हो रही है ना यहाँ पे, तो धागे ही कमज़ोर हो रहे हैं, इसलिए इसका मतलब क्या है, नेमा मतलब धागे जैसी आकृति या धागे जैसा। ये प्रभावित व्यक्तियों की मांसपेशियों की कोशिकाओं में पाए जाने वाले रॉड जैसी संरचनाओं नेमालाइन प्रणालियों को संदर्भित करता है। अब देखो यहाँ पे लिखा लगभग पचास हजार जन्मे बच्चों में से किसी एक बच्चे को ये बीमारी होती है, ठीक है। और बताया मैंने कि जब बीमारी जो है कम लोगों को हो रही है, कम लोग बीमार हैं, तो कोई भी उस क्षेत्र में रिसर्च करके दवाइयाँ बनाना नहीं चाहता। उनको लगता है कि कोई फायदा नहीं, खरीदने वाले जो हैं चार लोग ही हैं, तो चार लोगों के लिए चार लाख चार करोड़ रुपीस कौन लगाए, क्योंकि रिसर्च में बहुत सारा पैसा चाहिए होता है, ठीक है। अगर बात करें कि सिम्टम्स, मतलब सिम्टम्स क्या, अगर कोई व्यक्ति इससे ग्रसित है तो उसमें आपको क्या-क्या चीज़ देखने को मिलेंगी। पहला है चेहरे और गर्दन, चेहरे गर्दन या धड़ में कमजोरी होती है, आपका चेहरा जो है वो फर्म नहीं होता, मतलब टाइट नहीं होता है, या फिर गर्दन आपके ठीक से काम नहीं करती है, आपको जो धड़ होता है उसमें भी बहुत सारी आपको कमियां दिखाई देती हैं। दूसरा है खाने एवं निगलने में कठिनाई होती है, गले में जो चीज़ें होती है खाने और निगलने में कठिनाई होती है, तो जो व्यक्ति इससे परेशान होता है, ग्रसित होता है, उसको ज़्यादातर ट्यूब के माध्यम से खाना खिलाया जाता है। चेहरे, गर्दन और धड़ में होता है तो उसको प्रॉपर जो थोड़ी बहुत एक्सरसाइज कराई जाती है ताकि थोड़ा बॉडी एक्टिव रहे। पैर में विकृति होती है, अगर चल ही नहीं पा रहा तो ज़्यादातर व्हील चेयर वगैरह दी जाती है या कोई ऐसी थेरेपी दी जाती है जिसके माध्यम से व्यक्ति चलना शुरू करे या सीखे। आपने देखा भी होगा कई बार ऐसी मूवीज़ वगैरह में दिखाते हैं, ठीक है। स्कोलियोसिस हो जाता है, जोड़ों में विकृति, अब जोड़ों में है, पैरों में है विकृति, एक जैसा मामला दिखाई देता है। सांस लेने में कठिनाई होती है व्यक्ति को, तो उसको जो है ऑक्सीजन पंप के माध्यम से, मास्क के माध्यम से कई बार जो है ऑक्सीजन लेने की सलाह दी जाती है। मांसपेशियों की दृढ़ता जो है कमी कम हो जाती है, जिसकी वजह से जो है आपकी पूरी बॉडी जो है ढंग से काम नहीं करती है। अगर बात करें उपचार की, तो आपको बताया मैंने कि उपचार जो है उपलब्ध नहीं है। वर्तमान Nemaline Myopathy के लिए कोई सटीक उपचार उपलब्ध नहीं है। यहाँ पे बस यही होता है कि जो लक्षण दिखाई दे रहे हैं उनको कम करने के लिए हम कुछ प्रयास कर सकते हैं। जैसे मैंने बताया कि अगर कोई व्यक्ति जो उसकी पूरी बॉडी काम नहीं करे तो उसके लिए होता है कि थेरेपी देते हैं।
मसल्स टाइट कराते, थोड़ी एक्सरसाइज योगा कराते हैं, बट इसके लिए कोई स्पेसिफिक अगर उपचार की बात की जाए तो वो हमारे यहाँ पर उपलब्ध नहीं है। जैसे अलग अलग देखो लिखा, सांस लेने में अगर किसी को कठिनाई है तो नॉन इन्वेसिव वेंटिलेशन दिया जाता है उसको। जोड़ों में संकुचन संकु, संकुचन है तो उसके लिए अलग अलग सर्जरीज वगैरह कराई जाती है ताकि वो ठीक हो पाए। बाकी हमारे यहाँ पर कोई भी उपचार अवेलेबल नहीं। निगलने में दिक्कत होती है तो ट्यूब के माध्यम से खाना खिलाया जाता है। मांसपेशियों में ताकत नहीं है तो व्यायाम वगैरह कराया जाता है। बोलने में कठिनाई वाले लोगों के लिए स्पीच थेरेपी भी कराई जाती है। गतिशीलता में सहायता के लिए क्या है, ब्रेसिस या व्हील चेयर भी यहाँ पर उपलब्ध कराई जाती हैं। तो ये हमारा हो गया इसके बारे में। नेक्स्ट आर्टिकल जो हमारा है वो है किसके बारे में, देखिए क्या लिखा है, यूक्रेन में फैला वेस्ट नाइल वायरस। यूक्रेन में जो है वेस्ट नाइल वायरस फैला हुआ है, मच्छर के काटने से होता है। और यहाँ पे जो है वही सिम्टम्स होते हैं, बुखार आना, खांसी आना, उल्टी होना, ये सब चीज़ें दिखाई देती हैं हमको। तो यहाँ पे मोस्ट इम्पॉर्टेंट ये है कि वेस्ट नाइल जो है जहाँ पे फैला है वहाँ का नहीं है। होता यही है, देखो और कोई बीमारी किसी इसी किसी स्पेसिफिक क्षेत्र की है और वहाँ पे हजारों सालों से हो रही है लोगों को, तो वहाँ के लोगों की जो डीएनए होते हैं, आरएनए होते हैं, या फिर जो भी जीन्स वहाँ के लोगों को होते हैं वो उसको अडॉप्ट कर लेते हैं, तो थोड़ा सा रिकवर करना आसान हो जाता है। अब वो बीमारी किसी ऐसे क्षेत्र में चली गई, किसी ऐसे व्यक्ति को हो गई जो वो व्यक्ति कभी ऐसी बीमारी से ग्रसित हुआ ही नहीं, तो बॉडी को समझ में नहीं आता रिएक्ट कैसे करे, इससे कैसे उभर के बाहर आना है, तो दिक्कत इसीलिए हो जाती है। ठीक है, देखो यहाँ पे क्या लिखा है, यूक्रेन वेस्ट नाइल बुखार के भयंकर प्रकोप से जूझ रहा है। जुलाई से यूक्रेन के वेस्ट नाइल बुखार नाइल बुखार के अट्ठासी मामले आए हैं, जिसमें कि ग्यारह लोगों की मौत हो चुकी है। बीमारी यहाँ की नहीं है, युगांडा से है। युगांडा में ऐसी बीमारी आपको ज़्यादा देखने को मिलती है, ठीक है, इसलिए समस्या हो रही है। ये प्रसार क्यूलेक्स प्रजाति के मच्छरों को काटने से होती है, तो ये याद रखिएगा। आपसे पूछ सकता है कि भाई वेस्ट नाइल बुखार जो है कौन से मच्छर के काटने से होती है, तो आपको याद रखना है क्यूलेक्स प्रजाति के मच्छर के काटने से होती है। पहली बार जो है 1937 युगांडा में देखा गया था इसको, यहाँ से इसकी खोज की गई थी, यहाँ पर ही ये बुखार जो है पहली बार या फीवर जो भी आप बोल सकते हो यहाँ पर फैला था। इसका प्रसार फिर यूरोप हो गया, एशिया हो गया, उत्तरी अमेरिका तक आपको दिखाई देता है। आपने अगर आपको बात करनी से समझना है कि ये क्या है, तो अगर आपने जापानी एन्सेफेलाइटिस पढ़ा है, उसके बारे में समझा है, तो सेम वैसे ही सिम्टम्स के साथ है, बिल्कुल इसको जो है उसी का प्रतिरूप माना जाता है। इससे मनुष्यों में घातक न्यूरोलॉजिकल रोग हो जाते हैं, ब्रेन सेल्स आपकी ढंग से काम नहीं करती हैं, सबसे बड़ी समस्या यहाँ पे देखने को मिलती है। ये मस्तिष्क और रीढ़ की हड्डी में गंभीर सूजन का कारण बन जाता है, जाहिर सी बात है।
आपकी दो चीज़ें हैं, एक ब्रेन आपके और आपकी जो हमारी रीढ़ की हड्डी होती है हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण होती है, तो ये दो चीज़ें ढंग से काम नहीं करती हैं। अधिकांश लक्षण जो है जापानी एंसेफेलाइटिस की तरह दिखाई देते हैं। इसके उपचार के लिए एंटीबायोटिक्स के अप्रभावी होने के साथ साथ कोई टीका, विशिष्ट दवा उपलब्ध नहीं है। सबसे बड़ी समस्या यहाँ पे ये है कि कोई टीका नहीं अवेलेबल है, कोई या, कोई भी यहाँ पे क्या है एक तरीके से दवा या एंटीबायोटिक्स अवेलेबल नहीं है। बस ये है कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि कोई व्यक्ति नॉर्मल बीमार है तो उसको ठीक होने में एक महीना लगेगा, ठीक है। तो कुछ ऐसी दवाइयाँ हैं जो एक महीना की जगह पंद्रह दिन में ठीक कर देती हैं, बस यही है उपचार। इसके अलावा कोई उपचार यहाँ पे इसके लिए उपलब्ध नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट और लास्ट का आर्टिकल जो हमारा होने वाला है वो क्या है, वो भी एक बीमारी ही है, वो है Murine typhus. Murine typhus जिसके बारे में आपको बताया है कि ये बीमारी जो है भारत के केरल राज्य में पहली बार देखने को मिल रही है। ऐसा नहीं कि भारत में पहली बार देखने को मिल रही है, भारत के अलग-अलग राज्यों में एक दो बार इसको ऑलरेडी देखा गया है, बट केरल राज्य में पहला व्यक्ति जो है यहाँ पे सामने आया है और वो भाई साहब जो है घूम कर आए थे, ट्रिप मारने गए थे, ठीक है, वियतनाम वगैरह उधर साइड घूमने गए थे। उसके बाद जो है जब बीमारी के लक्षण देखे गए और उनकी जो है यात्रा जो विवरण लिया गया तो उसको लगा कि ये जो बीमारी है ये कौन सी हो सकती है जिसके बारे में अभी हम बात कर रहे हैं, भाई नाम अलग है, Murine typhus. तो जो डॉक्टर्स हैं उनको लगा ये शायद Murine typhus है क्योंकि ये बीमारी जो है इसी क्षेत्र में मिलती है और ये व्यक्ति वहीं से घूम कर आया है, ठीक है। देखो क्या लिखा है, वियतनाम एवं कंबोडिया की यात्रा करने वाले केरल के एक व्यक्ति में Murine typhus ये बीमारी देखने को मिली है। ये केरल में इस तरह का पहला मामला है, लेकिन इससे पहले हमारे अलग-अलग राज्यों में, मध्य प्रदेश में, पूर्वोत्तर एवं कश्मीर, अलग-अलग राज्यों में ये रिपोर्ट किया जा चुका है। तो भाई स्टेटमेंट अगर ऐसा पूछ ले कि Murine typhus को केरल राज्य में भारत में पहली बार देखा गया है तो वो हमारा स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, क्योंकि आपको बताया मध्य प्रदेश, जम्मू कश्मीर जैसे राज्यों में इससे पहले भी देखा जा चुका है, ठीक है। फिर देखो अगर बात करें इसके कि संक्रमण कैसे होता है तो दुर्लभ जीवाणु संक्रमण है। दुर्लभ मतलब रेयरेस्ट है। जैसे हमने पहले बीमारी पढ़ी ना कि पचास हजार लोगों में किसी एक को होता है, वो भी इसलिए होता है कि उनके अनुवांशिक जीन्स में कुछ परिवर्तन हुआ जिसकी वजह से वो बीमार हो गए, ठीक है। तो वैसा ही कुछ यहाँ पे दुर्लभ जीवाणु संक्रमण की वजह से होता है ये। रिकेट्सिया टाइफी नामक, तो रिकेट्सिया इसी से आप समझ लो जो जानवरों में पिस्सू वगैरह होते हैं ना, लेकिन ये जो पिस्सुओं की जिनकी बात रही ज़्यादातर जंगली जानवरों में जो पिस्सू इन्फेक्टेड होते हैं, अगर आप उनके संक्रमण में आते हो, सॉरी संपर्क में आते हो तो आप संक्रमित हो सकते हो। तो यही लिखा है, रिकेट्सिया टाइफी नामक जीवाणु के कारण होता है। ओरिएंटल चूहा पिस्सू, चूहों में जो पिस्सू होते हैं, जो जंगली चूहे होते हैं, अब घर पे आपने एक व्हाइट कलर का चूहा पाला हुआ, उसमें पिस्सू नहीं है, फिर भी आप उसको मारना पीटना शुरू कर दो तो ये गलत बात है, ठीक है। फिर क्या लिखा है, जेनोप्सिला चेओप्सिल, ठीक है, जेनोप्सिला चेओप्सिस इसका वाहक है। तो जिसका नाम है, जो चूहा है पिस्सू, मतलब जिसके अंदर ये पाया जा रहा है, जिसके ऊपर पाया जा रहा है, उसका नाम है जेनोप्सिला चेओप्सिस, ठीक है, याद रखिएगा। ये संक्रमित पिस्सू या पिस्सू गंदगी के संपर्क में आने से फैलता है। यह संक्रमण के तीन से चौदह दिनों के भीतर लक्षण शुरू हो जाते हैं। तो काफी टाइम लग रहा है लक्षणों को दिखाने में, तो ये याद रखिएगा पिस्सू से फैलता है। तो इसको बस जब लक्षण आपको देखो यही है, पेट दर्द होगा, खांसी होगी, चक, चकत्ते पड़ेंगे बॉडी पे आपके, सिर दर्द, सर, भूख न लगना, मतली, मतलब उल्टी वगैरह आएगी, यही सारी चीजें होंगी। अब आपसे कोई पूछे कि भाई इससे बचना कैसे है, तो जाहिर सी बात है पिस्सुओं से दूर रहना है, जंगली जानवरों से, जीवों से, जो जिन जिनकी बॉडी में पिस्सू वगैरह पाए जाते हैं उनसे थोड़ा दूर रहना, और अपने आपके घरेलू जो आपके पालतू जानवर हैं उनको भी थोड़ा साफ सुथरा रखना है कि उनकी बॉडी पे ऐसा कोई कुछ देखने को ना मिले, ठीक है। देखो उपचार है, एंटीबायोटिक डॉक्सी डॉक्सीसाइक्लिन का उपयोग कर सकते हो आप। एंटीबायोटिक है, एक दवा है जिसका उपयोग करके आप इसको इससे थोड़ा सा छुटकारा पा सकते हो। यह एक स्वसीमित बीमारी है, किंतु डॉक्सीसाइक्लिक साइक्लिन इस बीमारी की अवधि को कम करता है। इसकी रोकथाम के लिए कोई टीका उपलब्ध नहीं है। जितनी बीमारियां पढ़ रहे हैं ना हम, टीका उपलब्ध नहीं, क्योंकि बहुत रेयर ऑफ द रेयरेस्ट बीमारियां हैं, बहुत कम लोग प्रभावित होते हैं, इसलिए बीमारियों के लिए दवाइयाँ उपलब्ध नहीं हैं। रोकथाम के तरीके वही हैं, जंगली जो चूहों में, चूहों एवं जंगली जानवरों को घर या कार्यस्थलों से दूर रखना है, उनको घर पे लेके नहीं आता। एनिमल लवर्स होते हैं, कहीं से भी जानवरों को उठा के घर ले आते हैं, तो उनको समझाना है कि जानवरों को, जंगली जानवरों को घर लाने से पहले पहले वेट क्लिनिक ले जाइए, उनको नहलाइए धुलाइए, उनको साफ सुथरा कराइए, इंजेक्शन्स लगाइए, फिर उसके बाद घर ला सकते हो, ठीक है। तो ये सारे तरीके हैं जिसके माध्यम से आप संक्रमण को रोक सकते हो। तो ये हमारे रहे आज के सारे आर्टिकल्स, जो पूरे हफ्ते की न्यूज़ थी, जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें रही हैं उनको हमने कवर किया है। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। तो वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक जरूर करिएगा। Thank you.